The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. तो आज का टॉपिक है insulin resistance और कई लोग जिनको डायबिटीज़ होने का खतरा है, prediabetes. भाई insulin resistance क्या है, prediabetes क्या है? सबसे पहली बात है कि इंसुलिन होता क्या है। तो इंसुलिन एक हार्मोन है जो आपके शरीर में मौजूद पेट के पास पैनक्रियाज नाम का एक, इसमें स्पेलिंग गलत हो गई, क्षमा करिएगा, पैनक्रियाज नाम का एक ग्रंथि होती है जो कि ग्लूकोज को आपके शरीर के सेल्स के अंदर घुसाने में, खून में नहीं, आपकी आंतों से खून में तो वैसे ही चला जाता है, कुछ ट्रांसपोर्टर्स होते हैं, खून से सेल्स में घुसाने के लिए पैनक्रियाज इंसुलिन बनाता है। तो अगर इंसुलिन नहीं होगा तो आपके शरीर में जो खाया पिया खाना है, खाने में जो टूट टाट के उसमें जो शुगर ग्लूकोज बनती है, वो ग्लूकोज जो है, जो भी आप खाते हैं वो ग्लूकोज या उसी की तरह कार्बोहाइड्रेट सारे टूट के ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, इसी तरह की चीज़ों में सुक्रोज जैसे टूट के छोटे हो जाते हैं। ये सारे जाते हैं आपके खून में, खून में आ गए। अब खून में बहुत सारे शुगर बढ़ गई, इसलिए खाना खाने के बाद एक घंटे के बाद शुगर बढ़ जाती है, दो घंटे के बाद थोड़ी कम हो जाती है, यूज़ हो रही होती है। अब उसमें क्या होता है, आपका खाना खाने के बाद आपका इंसुलिन स्पाइक होता है, बढ़ता है, ठीक है। ज़्यादा शुगरी खाओगे, मीठा खाओगे और स्पाइक होगा, राइट। इसलिए कहते हैं मीठा मत खाओ, कॉम्प्लेक्स का आप खाओ, शुगर इंसुलिन स्पाइक नहीं होगा। तो कहानी है, समझ रहे हैं। तो इंसुलिन क्या करता है, उस शुगर को आपके सेल्स में चाबी जैसा काम करता है। ग्लूकोज जो है आपके खून में से, ये ब्लड है, ब्लड में से सेल्स में घुसा देता है, ठीक है। तो सेल्स में घुस गया तो ब्लड शुगर कम, सिंपल काम, अभी इतना समझ गए। अब ये जो आपके शरीर के खून में ग्लूकोज है, ये आपके खाने से आए, चाहे लिवर बनाए, चाहे आप खाना नहीं खा रहे हैं और आपके प्रोटीन टूट के शुगर कुछ भी हो रहा हो, उसको अंदर घुसाने के लिए इंसुलिन लगेगा। So when blood glucose sugar levels आपके खाना खाने के बाद बढ़ेंगे, इंसुलिन लेवल्स भी बढ़ेंगे, सिंपल, पैनक्रियाज इंसुलिन बनाएंगे और इंसुलिन जो है वो आपकी शुगर लेवल को वापस लो करेगा। कैसे? ग्लूकोज को सेल सेल्स में घुसा के, पूरे शरीर में लाखों करोड़ों बिलियन ट्रिलियन सेल्स। ओके, अब insulin resistance क्या है? insulin resistance का मतलब है कि जब आपके सेल्स, यानी कि आपके मसल, फैट, लिवर सेल, बहुत सारे सेल्स, जितने एक चाबी की जगह दो चाबी लग रही है उनको, मतलब जितने इंसुलिन पे जितनी ग्लूकोज घुसाना चाहिए उनको नहीं घुसा रहे, ज़्यादा ग्लूकोज लग रहा है, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं इंसुलिन से प्रेजेंस पे। मतलब खाना खाया, शुगर लेवल तो बढ़ गई, उसके बाद इंसुलिन स्पाइक हुआ, नॉर्मल जितना था, पर उससे आपकी शुगर अंदर नहीं जा रही, तो और ज़्यादा इंसुलिन की जरूरत पड़ रही है। तो insulin resistance बोलते हैं इसको, ठीक है। तो insulin resistance का मतलब है your cells are not able to get insulin sugar inside with the less amount of insulin. So pancreas क्या करेगा गरीब, और इंसुलिन बनाएगा, और इंसुलिन बनाएगा, पर उसकी भी एक लिमिट है, है कि नहीं? As long as your pancreas is able to make enough insulin, आपकी शुगर जो आपकी शुगर कंट्रोल होगी, नॉर्मल रेंज में होगी, राइट। इसको बोलते हैं insulin resistance या prediabetes का स्टेज, यानी कि आपकी इंसुलिन ज़्यादा लगने, ज़्यादा बनाने में थोड़ा समय लगेगा, तो जब ज़्यादा समय लगेगा तो एक नॉर्मल आदमी के कंपैरिजन में आपकी शुगर कंट्रोल थोड़ी देर बाद होगी, ठीक है। इसको हम बोलते हैं इंपेयर्ड ग्लूकोज टॉलरेंस, धीरे धीरे कंट्रोल होना, ठीक है, इसको बोलते हैं इंपेयर्ड ग्लूकोज टॉलरेंस, आईजीटी। उसका अलग टेस्ट है, ये भी देख सकते हैं आप, इसके ऊपर अलग से हमारा एक वीडियो है, impaired glucose tolerance, glucose tolerance test, GTT, ठीक है। अब prediabetes क्या है? prediabetes का मतलब यही है कि आपकी जो शुगर लेवल है वो नॉर्मल रेंज से थोड़ी सी ऊपर जा रही है, ठीक है, लेकिन डायबिटिक वालों से थोड़ी सी कम है। सिंपल, आपकी शुगर लेवल, ठीक है, डायबिटीज नहीं बोल सकते, prediabetes है। ओके, सो ऐसे लोगों में insulin resistance होती है, लेकिन ऐसे लोग आपके बीटा सेल्स जो हैं यहाँ पर उतना इंसुलिन नहीं बना पा रहे कि वो नॉर्मल रेंज पर रख पाए, मतलब इंसुलिन बनाने की उनकी पैनक्रियाज की क्षमता मैक्सिमम पे पहुंच गई है और उसके ऊपर भी फिर भी आपका शुगर जो है वो बहुत धीरे धीरे कंट्रोल हो रहा है। सो ऐसे लोगों में ऐसे लोगों में इनफ इंसुलिन नहीं होने की वजह से शुगर लेवल ज़्यादा रहती है खून के अंदर, और एक लेवल के बाद, एक लेवल के बाद अगर ये उस लेवल पे prediabetes वाले स्टेज पर अपनी डाइट में शुगर कम ना करें, एक्सरसाइज से शुगर यूज़ करना बढ़ाए ना, तो फिर इनको आगे चल के डायबिटीज़ हो जाएगी, इनको डायबिटीज़ हो जाएगी। बहुत सिंपल। ये दो, ये सबसे important, pre diabetes is very important point, जहाँ पे आपको अपनी एक्सरसाइज बढ़ानी है, स्टेप्स बढ़ाने हैं, वॉकिंग करनी है, cycling, whatever you want to do, exercise, physical activity बढ़ानी है, and reduce the amount of carbohydrates you take in every meal in the entire day. So कितना कॉमन है ये, कितना कॉमन है, मतलब इतना कॉमन है, इतना कॉमन है कि हर तीन में से एक आदमी को insulin resistance, हर तीन में से एक आदमी को insulin resistance है। ये यूनाइटेड स्टेट्स की बात हो रही है, यूएस की, पर इंडिया में भी है। इंडिया में तो ऐसी तो ज़्यादा ही होगा, ठीक है, हर बंदा दूसरा बंदा मोटा हो रहा है, ये तो है, हम भी थे, आप भी थे, होते हैं, पतले भी हो जाते हैं लोग, लेकिन हो रहा है। सो हो रहे risk factor, number one risk factor मोटापा, ओवरवेट, ओबेसिटी, एज 45 से ऊपर, पेरेंट को अगर किसी को डायबिटीज है, इस प्रकार के अगर आपके कोई ये है व्हाटएवर, फिजिकल एक्टिविटी अगर नहीं करते हो, इनएक्टिविटी नंबर वन रीजन है ये, नंबर वन रीजन, ठीक है, उसी की वजह से तो मोटापा हो रहा है। हेल्थ कंडीशन जैसे कि high blood pressure, abnormal cholesterol level है, जेस्टेशनल डायबिटीज प्रेगनेंसी के दौरान, कोई हार्ट की बीमारी है, स्ट्रोक है, कोई पॉलीसिस्टिक ओवरियन डिजीज है, पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम है, इनमें भी हो सकता है रिस्क फैक्टर्स। सो <clears throat> क्या कंट्रीब्यूट करेगा और क्या कंट्रीब्यूट करेगा जिनको मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, इस पर एक अलग वीडियो मेरा मेटाबॉलिक सिंड्रोम का देख सकते हैं। वो क्या है? Metabolic syndrome is a combination of high blood pressure, abnormal cholesterol levels and large waist size. पेट भी मोटा है, कोलेस्ट्रॉल भी हाई है, बीपी भी हाई है। That is very very likely कि ऐसे मेटाबॉलिक सिंड्रोम वाले पेशेंट्स को prediabetes हो जाएगा, आगे चल के डायबिटीज होगा।
ऐसे पेशेंट्स अगर गलती से स्टीरॉइड ले लें, ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड, एंटीसाइकोटिक मेडिसिन ले लें या कुछ एचआईवी की मेडिसिन ले लें, तो इनके रिस्क बढ़ जाएंगे शुगर होने के। हार्मोनल डिसऑर्डर अगर इनको साथ में हो जाए, कोई भी कुशिंग्स सिंड्रोम या एक्रोमेगेली जिसमें ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा होता है, कुशिंग सिंड्रोम्स जिनमें आपका स्टीरॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड्स बढ़ा होता है, वो चीज़ें। या इन लोगों को स्लीप प्रॉब्लम हो, स्लीप प्रॉब्लम ज़्यादा होगा, नींद नहीं आएगी सही से, या फिर कोई स्लीप एपनिया जैसी इशू हो, तो इनके कॉर्टिसोल लेवल्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और कॉर्टिसोल क्या करता है? कॉर्टिसोल शुगर लेवल बढ़ाता है। कॉर्टिसोल आपका ब्लड शुगर बढ़ाएगा और आपको डायबिटीज़, Pre Diabetes सब होता जाएगा। ओबेसिटी की वजह से बिल्कुल होता है, मोटापे की वजह से होता है। ऑब्वियसली मोटापा हुआ है तो आपका विसरल फैट बढ़ेगा, और वो विसरल फैट यानी ऑर्गन्स के आसपास का फैट या टोटल ओवरऑल फैट परसेंटेज ही मान के चलिए, वहाँ पर आपका insulin resistance बहुत होता है। वेस्ट मेजरमेंट अगर आपकी 40 से ऊपर है और फीमेल्स में अगर 35 से ऊपर है तो इनके साथ में insulin resistance एसोसिएटेड है, ठीक है। तो अगर आपका इवन बॉडी मास इंडेक्स जो है नॉर्मल रेंज में या बीएमआई नॉर्मल आ रहा है, फिर भी ऐसा नहीं कि मेरा हाइट कम है, पेट ज़्यादा है तो क्या हो गया, नहीं नहीं नहीं, वजन तो कम है ना, वजन कम है और अगर वेस्ट पेट मोटा है सिर्फ तो दिक्कत है। और इसके साथ इन्फ्लामेशन हो सकता है बॉडी के अंदर, कोई भी तरीके का इन्फ्लामेशन, चाहे इन्फेक्शन से हो, हार्ट डिजीज़ हो, डायबिटीज़, ये सब चीज़ें इन्फ्लामेशन करती है। रिसर्च बोलती है कि बेली फैट के वजह से आपके हॉर्मोन्स जो है वहाँ पर बेली फैट कुछ हॉर्मोन्स बनाते हैं और कुछ ऐसे सब्सटेंसेस बनाते हैं जिनके वजह से क्रोनिक लॉन्ग लास्टिंग इन्फ्लामेशन हो सकता है बॉडी के अंदर। इन्फ्लामेशन अपने आप में insulin resistance करने का एक बड़ा रीज़न है। हार्ट की बीमारी भी वही करता है। एक्सेस वेट अपने आप में insulin resistance कर सकता है, तो वेट कम करिए भैया। फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है, फिजिकल इनएक्टिविटी भी बहुत ज़रूरी है। नहीं करोगे एक्टिविटी, शुगर बढ़ेगी, बीपी बढ़ेगा, शुगर और क्या बोलते हैं मोटापा बढ़ेगा, वजन बढ़ेगा तो बीपी भी बढ़ेगा धीरे धीरे। अगर कोई आदमी दस पंद्रह, मान लीजिए कोई आदमी चालीस किलो मोटा है, चालीस किलो का वजन तो उसके हार्ट के ऊपर एक्स्ट्रा आ गया ना, जो पाँच साल पहले, छः साल पहले, जो कुछ महीनों पहले नहीं था, तो उतना वजन बढ़ा उठा उठा के भाई बीपी नहीं बढ़ेगा हार्ट का। Insulin resistance आपके सिम्टम्स क्या होंगे? मान लीजिए आपको insulin resistance है या Pre Diabetes है, तो टेक्निकली उसका कोई नोन सिम्टम नहीं है, कोई सिम्टम नहीं है, कोई सिम्टम नहीं आएगा, मुझे पता ही नहीं चला, पता कैसे चलेगा? कोई दरवाजे पर नॉक करके थोड़ी बोलेगा, लेटर करके कार्ड आएगा मैं डायबिटीज़ होने वाला है। कुछ लोगों को बहुत मोटापे होने की वजह से, insulin resistance होने की वजह से स्किन डार्क होनी शुरू हो सकती है कुछ एरियाज में, आर्मपिट्स में, नेक के बैक में, साइड ऑफ द नेक में। इसको हम बोलते हैं एकेंथोसिस नाइग्रांस। एकेंथोसिस नाइग्रांस है तो, तो आप अपने शुगर लेवल चेक कराएं। कुछ स्किन टैग्स हो सकते हैं जो ऐसे एरियाज़ में मिले, कई एरियाज़ में मिले। शुगर लेवल्स आपके हाई रह सकते हैं, आँख की प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, कई लोगों को, तो याद रखिएगा। और कैसे टेस्ट कराना है, अपने रेगुलर रूटीन चेकअप कराया करिए साल दो साल में एक बार। ब्लड टेस्ट में आपको आपका H B A one C level करा लीजिए, तीन महीने का एवरेज शुगर वो आपको बता देगा। और साथ में आप उसमें करा सकते हैं फ्लास्ट फास्टिंग शुगर या फिर A one C level, H B A one C और ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट जो मैंने बताया था, oral glucose tolerance test, O G T T, O G T, O G T T, whatever you call in your place. ये भी एक बड़ा टेस्ट है और इसमें बहुत सिंपल सी चीज़ है, ये भी बहुत बढ़िया है। इसमें आपको शुगर खिलाया यानी कि ग्लूकोज खिलाया जाता है, कहीं पचहत्तर कहीं पचास ग्राम, और फिर एक घंटे के, उस एक घंटे के बाद, दो घंटे के बाद, तीन घंटे के बाद, चार घंटे के बाद आपकी शुगर लेवल चेक की जाती है कि भाई आपकी शुगर कंट्रोल हो रही है कि नहीं हो रही खुद से, है ना, कितने देर में हो रही है, नॉर्मल आदमी के कंपेरिजन में कितना लेट हो रहे हो आप, राइट। सो टेस्टिंग इन सब चीज़ों से पॉसिबल है। और फास्टिंग शुगर लेवल आपका हाई आ रहा है, ये H B A one C तीन महीने का एवरेज शुगर हाई आ रहा है, ओ जी टी टी आपका प्रॉब्लम है, तो उसके साथ आप डॉक्टर से बात करें कि भाई मेरे को क्या इशू है, ठीक है। डायबिटीज़, जेस्टेशनल डायबिटीज़ प्रेगनेंसी के टाइम पे भी बढ़ सकता है। H B A one C अगर आपका फाइव पॉइंट सेवन से ऊपर है और सिक्स पॉइंट फोर से नीचे है तो इसको हम prediabetes में बोलेंगे। फास्टिंग शुगर आपकी अगर एक सौ पच्चीस से के आसपास है, सौ से एक सौ पच्चीस के बीच में है, तो इसको भी हम prediabetes बोलेंगे। कायदे से सौ के आसपास, सौ के नीचे चाहिए। और ओरल जो O G T T, O G T का मतलब है दो घंटे के बाद, खाना खाने के दो घंटे के बाद अगर आपका शुगर वन फोर्टी, सॉरी, एक घंटे के बाद आपका शुगर वन फोर्टी से वन नाइन्टी नाइन है तो आपका दिक्कत है ना। पचहत्तर ग्राम शुगर लेने के बाद आपका शुगर एक घंटे के बाद एक सौ चालीस से वन नाइन्टी नाइन आ रहा है, तो दैट मीन्स आपका टॉलरेंस सही नहीं है। तो ऐसे में आपका आगे चल के लाइफस्टाइल करेक्ट करो, अपने गलतियां ढूंढो, कहाँ उल्टा सीधा खा रहे हो, राइट, अपने शीशे में अपने आप को देखो, बात करो खुद से भी क्या जा रहे हो आगे चल के। तो ऐसे केस में आपके रेगुलर टेस्ट होने चाहिए डायबिटीज़ के, और इसका ठीक करना आपके हाथ में है। अच्छा डॉक्टर हो तो आप कर पाओगे, नॉलेज होना चाहिए। तो ऐसे में डायबिटीज़ PREVENTION कई सारे प्रोग्राम भी मौजूद है दुनिया भर में, और दवाइयाँ भी मौजूद है, और डॉक्टर्स, डॉक्टर हमारे पास हज़ारों वीडियोस हैं यूट्यूब पे, आप उसके देखो, वजन कम करने से लेके शुगर कंट्रोल करने से लेके every single video is there. Just search any topic by Dr.Education on YouTube and you will see the video. Prevention करना बहुत ज़रूरी है। Number one most important, physical activity, weight loss, diet, take small steps, dieting करिए, हाई कार्ब डाइट बिल्कुल नहीं, लो कार्ब डाइट, और कार्ब में भी कॉम्प्लेक्स कार्ब्स, ठीक है। Basically make a plan, start one thing. सबसे बड़ी चीज़ देखो, अगर इनएक्टिव लाइफस्टाइल है, इनएक्टिव लाइफस्टाइल में एक्टिविटी डाले बगैर नहीं होगा, केवल भूखे रहने से नहीं होगा, नहीं, और केवल एक टाइम का खाना छोड़ देने से नहीं होगा, एक दो दिन फास्ट करने से नहीं होगा। You need a active lifestyle, you need to increase your steps. छः हज़ार स्टेप्स अगर आप नहीं चलते तो आप सेडेंट्री हो, तो आप इनएक्टिव हो। आप अगर दस हज़ार स्टेप्स चलते हैं तो आप फिट रहने लायक हो, फिट हो सकते हो। छः हज़ार स्टेप्स से मतलब एक यंग एडल्ट के लिए बात कर रहा हूँ, बुजुर्गों के लिए थोड़ा सा कम हो जाएगा, अपनी अपनी कंडीशन है, अपने डॉक्टर से अपने लिए पूछिएगा, मैं जनरल बात कर रहा हूँ। सो, ऐसे कई सारे क्लिनिकल ट्रायल्स आपको मिल जाएंगे जिसमें आपको बताया जाएगा यही मुद्दा सारा कुछ उठा के जो बताया है वही कि बीमारियां नहीं होंगी अगर आप सही करोगे। तो प्लीज़ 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 अपनी हेल्थ पे ध्यान दीजिए। कृपया हमारे इस चैनल को Subscribe करिए और शेयर करिए इस वीडियो को, बहुत ज़रूरी वीडियो है। और मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education। Stay connected, stay healthy. Share करिए और Subscribe बटन दबा दीजिए भाई, दबा दो, नहीं दबाया तो दबा दो, क्या जाता है, फ्री है, दबा दीजिए। Thank you.